दूसरा सलातीन, चौद्वांबाब और शाहे इस्राइल यहुआक्स के बेटे युआस के दूसरे साल से, शाहे यहुदा युआस का बेटा, अमसिया सल्तनत करने लगा, वो पच्चीस बरस का था जब सल्तनत करने लगा, और उसने युरुशलिम में उन्तीस बरस सल्तनत की, उसकी माँ का नाम यहुआद्दान था, जो युरुशलिम की थी, और उसने वो काम किया, जो खुदावंद की नजर में भला था, तो भी अपने बाप दौद की मानिंद नहीं, बलके उसने सब कुछ अपने बाप युआस की तरह किया, क्यूंके उंचे मुकाम ढाय ना गए, लोग हनूज उंचे मुकामों पर कुर्बानी करते और बखूर जलाते थे, और जब सल्तनत उसके हाथ में मुस्तहकम हुई, तो उसने अपने उन मुलाजिमों को, जिन्होंने उसके बाप बादशा को कतल किया था, जान से मारा, पर उसने उन खूनियों के बच्चों को जान से ना मारा, क्यूंके मुस्ता की शरीयत की किताब में, जैसा खुदावन ने फरमाया, लिखा है कि बेटों के बदले बाप ना मारे जाएं, और ना बाप के बदले बेटे मारे जाएं, बलके हर शक्स अपने ही गुना के सबब से मरे और उसने वादिय शोर में दस हजार अदूमी मारे और सिला को जंग करके ले लिया और उसका नाम युक्तील रखा जो आज तक है तब इमसिया ने शाह इसराइल युआस बिन याहु अक्स बिन याहु के पास कासिद रवाना किये और कहला भेजा के जरा आ तो हम एक दूसरे का मुकाबला करें और शाह इसराइल युआस ने शाह यहुदा इमसिया को कहला भेजा के लिबनान के उंट कटारे ने लिबनान के दियोदार को पैगाम भेजा के अपनी बेटी मेरे बेटे से ब्या दे इतने में एक जंगली जानवर जो लिबनान में था गुजरा और उंट कटारे को रौंद डाला तूने बेशक अदूम को मारा और तेरे दिल में गरूर समा गया है सो उसी की दींग मार और घर ही में रह तू क्यूं नुकसान उठाने को छेड़ चाड़ करता है जिस से तू भी जिक उठाए और तेरे साथ यहूदा भी पर इंसिया ने ना माना तब शाह इसराईल युआस ने चड़ाई की और वो और शाह यहूदा इंसिया बैत शम्मस में जो यहूदा में है और एक दूसरे के मुकाबल हुए और यहूदा ने इसराईल के आगे शिकस्त खाई और उन में से हर एक अपने डेरे को भागा लेकिन शाह इसराईल युआस ने शाह यहूदा इंसिया बिन युआस बिन अख्विया को बैत शम्मस में पकड़ लिया और यरुशलिम में आया और यरुशलिम की दिवार इफराईम के फाटक से कोने वाले फाटक तक चार सो हाथ के बराबर धा दी और उसने सब सोने और चांदी को और सब बरतनों को जो खुदावंद की हैकल और शाही महल के खजानों में मिले और कफीलों को भी साथ लिया और सामरिया को लोटा और युआस के बाकी काम जो उसने किये और उसकी कुवत और जैसे शाह यहुदा अमसिया से लड़ा सो क्या वो इसराईल के बादशाहों की तवारिख की किताब में कलम बन नहीं और युआस अपने बाब दादा के साथ सो गया और इसराईल के बादशाहों के साथ सामरिया में दफन हुआ और उसका बेटा युर्बाम उसकी जगहा बादशा हुआ और शाह यहुदा युआस का बेटा अमसिया शाह इसराईल याहु अक्स के बेटे युआस के मरने के बाद पंद्रा बरस जीता रहा और इंसिया के बाकी काम सो क्या वो यहूदा के बादशाहों की तवारीक की किताब में कलम बंद नहीं और उन्होंने यरुशलिम में उसके खिलाफ साज़श की सो वो लेकिस को भागा लेकिन उन्होंने लेकिस तक उसका पीछा करके वहीं उसे कतल किया और वो उसे घोडों पर ले आए और वो यरुशलिम में अपने बाप दादा के साथ दाओद के शहर में दफन हुआ और यहुदा के सब लोगों ने अजरिया को जो सोला बरस का था उसके बाप अमसिया की जगह बादशा बनाया और बादशा के अपने बाप दादा के साथ सो जाने के बाद उसने एलाद को बनाया और उसे फिर यहुदा की मुमलकत में दाखिल कर लिया और शाह यहूदा युआस के बेटे इमसिया के पंधरमे बरस से शाह इसराइल युआस का बेटा युर्बाम सामरिया में बादशाही करने लगा और उसने एकतालिस बरस बादशाही की और उसने खुदावंद की नजर में बदी की वो नबाद के बेटे युर्बाम के उन सब गुनाहों से जिन से उसने इसराइल से गुना कराया बाद ना आया और उसने खुदावंद इसराइल के खुदा के उस सुखन के मताबिक जो उसने अपने बंदा और नबी युना बिन इमती की मारफ़त जो जात हिफर का था फरमाया था इसराइल की हद को हमात के मदखल से मेडान के दरिया तक फिर पहुँचा दिया इसलिए के खुदावन ने इसराइल के दुख को देखा के वो बहुत सख्त है क्यूंके ना तो कोई बंद किया हुआ ना आजाद छूटा हुआ रहा और ना कोई इसराइल का मददगार था और खुदावन ने ये तो नहीं फर्माया था कि मैं रुए जमीन पर से इसराइल का नाम मिटा दूँगा उसने उनको युआस के बेटे युर्बाम के वसीला से रहाई दी और युर्बाम के बाकी काम और सब कुछ जो उसने किया और उसकी कुवत यनि क्यों कर उसने लड़कर दमिश्क और हमात को जो यहुदा के थे इसराइल के लिए वापस ले लिया सो क्या वो इसराइल के बादशाहों की तवारीख की किताब में कलम बन नहीं और युर्बाम अपने बाब दादा यनि इसराइल के बादशाहों के साथ सो गया और उसका बेटा जिक्रिया उसकी जगहा बादशा हुआ